स्ट्रेसर नहीं भी तो तरांग के होते हैं एक होता है चैलेंजश और सेकेड नहीं होता है हैं चैलिंजश थियू होते हैं आपको बिम्राव करने संद॥ का करने अपना दर्लाइन आपको Grad granite करने तरस कंप्लीट करने तरस करते हैंhen तो आपरजर, इस सब्सक्राइब हो कउन सा है वो होता है हिंड्रेस स्ट्रेसर अब यह किसके साथ डील करेगा यह डील करेगा स्ट्रेसर डैट कीप यू फ्रॉम रीचिंग यूर गोल्स फॉर एक्जेम्पर रेड टेप ऑफिस पॉलिटिक्स इसे स्ट्रेस जो कि आपको आपके गोल्स अचीव करने से रोक रहे हूं ठीक है जैसे कि आफिस में पॉलिटिक्स है आपका सही काम कर भी रहे तो कोई इंकरिजमेंट नहीं है या आपकी जौब की जो रिस्पॉनसिब्लिटीज है उसकी बहुत जादा आप पे बर्डन है य इसमें फिकली यह है कि काम का प्रेशर है और आपको जो है वो टाइम डाइडाइन का प्रेशर है लेकिन जो हिंड्रेंस है उसमें आप ऑ्ईनाइजेशन पॉलिटिक्स या जो एसी कुछ फेक्टर जो कि आपको आपके गोल आजिव करने से रोक रहे हैं उस चीज़ का अब क्या बात है इसमें नोट करने वाली वह यह कि जो चैलेंज स्ट्रेसर जो है स्ट्रेंज में जो लेस स्ट्रेस जो है पैदा करते हैं जा बनिजबत इसके ठीक है अगर आपके गोल्स चीव नहीं हो रहे होते ना तो क्या होता है कि आपकी बहुत जादा जो है आप डिप्रेस रहना शुरू हो जाते हैं अगर आपके ऑफिल्स या आपके जो इन्वार्मेंटल पॉलिटिक्स वगरा का इस तहहां में कोई सीन हो तो क्या होता है वो आपके की पर्सनल्टी को डिसकरेज करता है या आपके बढर नेगेटिव एम्पैक आरह उता है थी राते हैं रिसर्चर्च कहरता है एफ साट गरफाय देशन अडिक्शन worse under stress and when challenge stress increases those with high level of organization supports relies high role based performance but those with low level of organization support do not. अब यहाँ पिन्होंने बात की है कि एक employee है अगर उसका commitment level high होगा, अगर उसका organization support level high होगा, उसका moral level high होगा तो क्या होगा? वो अपने stress को positive views करते वे क्या गरेगा? High sale performance करेगा और high role based performance करेगा. लेकि कोई ऐसा जो जिसका बहुत जादा weak है ये low levels of commitment हैं तो वो अपने stress की वज़े से और जादा weak perform करेगा. और क्या करेगा organization को कोई भी high level नहीं बलकि low levels provide करेगा. फिर आजाता है demands and resources अब देखते हैं इसमें ये बात की वी है कि stress जो है आपकी demands and resources का साथ बहुत ज़दा डील करता है. ठीक है किस तहां से पहले हम demands देख लेते हैं क्या कि है responsibilities, pressures, obligations and even uncertainties that individual face in the workplace. जो demands है एक individual से एक organization में वो क्या क्या है? उसके responsibilities, obligations, uncertainties. इसी के against क्या है? resources है. ठीक है resources के things within an individual control that can be used to resolve demands. यानि कि resources में वो power आ जाएगी, वो energy आ जाएगी, वो extent आ जाएगा कि एक individual किस तहां से अपनी demands को meet करने के लिए अपने resources को use कर सकता है. ठीक है यह बात की वी है, इसके बाद यहां पर आ जाएगा, इसके बाद यहां पर एक और चीज़ यह थी के more typically stress is associated with demands and resources. Demands are responsibilities, pressures, obligations, uncertainties. Resources are the things within an individual's controls she can use to resolve the demands. Let's discuss what demand resources model means. अब यहां पे इनोंने model के बारे में बात की वी किया जो इस बताता है. When you take a test at school or undergo for your annual performance review at your work, you feel stressed because you confront opportunities and performance pressures are good performance review में लेट to a promotion, greater responsibilities and a higher salary. ठीक है? अब पूर रीवीव में प्रिवेंट यू from a getting promotion. An extremely poor review might even result in your being fired. अब यहां पे इनोंने बात की वी है कि जब आपकी annual evaluation हो रही होती है, तो आपकी performance को जब review दिया जाता है तो अगर आपको अच्छा review मिलता है तो उससे क्या होगा? आपको एक अच्छी performance मिलेगी, आपकी responsibilities बढ़ेंगी, आपकी salary बढ़ेंगी. अगर आपको पूर review मिलता है, तो क्या होगा? आपकी promotion जो हो नहीं होगी. अगर इससे जादा इंतहाई बुरा रीवियू आपको मिलता है तो इससे क्या होगा आप फायर भी हो सकते हो तो दे एक्स्टेंट यू कैन अप्लाई रिसोर्स तो दे डिमांड्स और यू यू सचस्ट प्रिपेरिंग फूर यू पुटिंग रिवियू इन प्रिस्पेक्टिफ इस नौ दे एंड अफ दी वर्ल और अब्टेंग सोशल सपोर्ट यू फिल लेस इस्ट्रेस अब यह आप पर डिपेंड करता है कि आप अपने डिमांड्स को मेट करके अपने रिसोर्स और यह दुनिया का खतम नहीं हो जाएगी दुनिया इस तरह से जो है कुछ फैक्टर्स जो है आपके स्ट्रेस को कम करने में हलफ फुल हो सकते हैं अच्छा इसके बाद आज़ते हैं इन फैक्ट इस दा लास्ट रिसोर्स सोशल सपोर्ट मेइब बोर इंपोर्टें ओंग स्ट्रेस लेवल फॉल हुए निल जा तरह साथ क्सी बंदे को तो फुले स्ट्रेस लेवल करते हैं कि वह जो है कि एकर आप सकते हैं और को अधा train को लिते हैं कोई तो आप एस घूड़ mac स्थे आपका बढ़ा जाता है कि उसे में परस्पेक्टव पर्स्पेक्टवप अशलप में गए हैं स्ट्रेस के साथ को अपर करने के लिए अगर आप उसको एफेक्टिव वे में यूस करो तो आपने स्ट्रेस को बहुत अफसेट कर सकते हो और आप अपनी डिमांड को जो है वह मीट कर सकते हो तो यह जू ताज यहां तक ही ठीक है वाकी हमने शौलक कर पढ़ी